Hello everyone, welcome again to our YouTube channel NK maths. आज की इस वीडियो में मैं फिर से SSC CPO 2022 का एक सेट सॉल्व करने वाला हूं, ठीक है। एग्जाम डेट आप देख सकते हैं। एक्चुअली में मैं नौ नवंबर का जो पेपर था उसी को सॉल्व करने वाला था, लेकिन ये जो है बाय मिस्टेक पीपीटी जो रेडी हुआ है वो हुआ है, आप देख सकते हैं इलेवेंथ नवंबर का पेपर है और ये थर्ड शिफ्ट का पेपर है, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसी को सॉल्व कर रहा हूँ और फिर से बाकी के जो पिछले सेट्स हैं उनको मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है। इससे पहले मैंने जो नाइन्थ नवंबर का पेपर है 2022 वाला, ठीक है, इसका फर्स्ट शिफ्ट मैंने सॉल्व किया हुआ है पहले। अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लीजिए, और जिसे उसकी पीडीएफ चाहिए वो टेलीग्राम पे अभी अपलोड कर ली जाए कर दी जाएगी, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने नहीं ज्वाइन किया है, NK MATHS Nandu Kumar के ही नाम से है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक भी मिलेगा। आप चाहें तो डायरेक्ट टेलीग्राम पे NK MATHS Nandu Kumar search भी कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, बाकी क्लासेज के अपडेट्स भी वहाँ मिलते रहते हैं, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, और बाईलिंगुअल वीडियो होगी, वीडियो होगी फिर से, ठीक है। तो लैंग्वेज को लेके आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, बाईलिंगुअल होने वाली है ये, ठीक है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, और अगर हमारे चैनल NK MATHS पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। अच्छा देखो, अगर आप पूछोगे पिछले एक दो दिनों में क्वेश्चन या फिर कोई वीडियो नहीं बन पाई क्यों, तो सीधा कारण है कि मेरा जो गला है वो बेसिकली ख़राब हो गया था सर्दी खांसी और जुकाम के कारण, इसीलिए वीडियो मैं नहीं बना पा रहा था। आज मैं थोड़ा बेटर फील कर रहा हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि चलो आज वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, इसीलिए आप क्लेम मत कीजिएगा, ऐसा नहीं है कि मैंने जानबूझकर वीडियो नहीं बनाया। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, if the number this is exactly divisible by 99 then the value of PQ is equal to what. PQ का प्रोडक्ट आपको बताना है, यानी कि P और Q overall आपको निकालना पड़ सकता है यहाँ पे। अब देखिए ओवरऑल जो ये नंबर आपको दिया गया है ये 99 से डिविजिबल है। 99 से डिविजिबल होने का मतलब कि वो 9 और 11 दोनों से डिवाइड होना चाहिए। अब अगर वो 9 से डिवाइड है तो एक काम आप कर सकते हैं, यहाँ पर मैं लिख ही देता हूँ, या आप चाहो तो डायरेक्ट यहाँ से देख लो कि 9 से डिवाइड होने का क्या मतलब है कि सम ऑफ डिजिट्स जो है वो 9 से डिवाइड होना चाहिए। जो नंबर आपको गिवन है वो है five five P one zero six seven Q and nine. अब अगर ये 9 से डिवाइड है तो आप सबको प्लस कर लो और जो सम आता है वो 9 से डिविजिबल होना चाहिए। 9 तो कट ही जाता है। फिर देखो 5 और 5 10 और 6 16, दस और छः सोलह ना करके दस और सात सत्रह और एक अट्ठारह कर लो, तो अट्ठारह भी नाइन से डिवाइड हो जाता है। अब बचा आपके पास p plus Q और प्लस का छः, तो p और प्लस q और प्लस का छः। अब ये जो वैल्यू बचा ये ओवरऑल या तो आपका नाइन आ जाना चाहिए या फिर नाइन का कोई मल्टीपल होना चाहिए, 18 हो सकता है या नौ तिया सत्ताईस हो सकता है, ये सब हो सकते हैं। अब यहाँ से अगर मैं p plus Q की वैल्यू पूछूं तो आप बोलोगे कि अगर ये 9 के बराबर होगा तो 6 इधर आके माइनस होगा तो वैल्यू ये 3 के बराबर आएगा। अगर इसको आप 18 लेते हैं तो 6 में से 18 माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा 12। अगर आप 27 लोगे तो छः, सत्ताईस में से 6 को माइनस करोगे तो कितना बच जाएगा आपके पास 21। तो 21 तो पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि P और Q एक डिजिट है और दोनों डिजिट की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो 9 और 9 हो सकती है। इसका मतलब दो डिजिट का जो मैक्सिमम सम आ सकता है वो आपका 18 ही आ सकता है, इससे ऊपर नहीं आ सकता है। यानी कि 21 को आप नहीं ले सकते हो। तो P plus Q की वैल्यू या तो 3 होगी या 12 होगी। अब दूसरा हम बात करते हैं कि ये 11 से भी डिविजिबल था। देखो नंबर था हमारे पास five five P one zero six seven Q and nine. अब अगर ये 11 से डिविजिबल है तो अल्टरनेट डिजिट्स का सम निकाल लो, ये 5 और ये हो गया P और फिर ये 0 फिर 7 और फिर 9, कितना हो गया 9 7 16 और 1 17 और 5 9 और 7 16, 16 में 0 जोड़ोगे तो 16 ही रह जाएगा और 5 21, तो ये 21 और प्लस P हो गया। ठीक है, माइनस दूसरा वाला निकाल लो जो बच गया। अगर आप उसको निकालोगे तो 5 और 1 6, 6 और 7, सात नहीं, एक मिनट सॉरी, 5 और 1 6, 6 और 6 12 और प्लस क्यू, तो ये 12 हो गया और प्लस क्यू को मैं माइनस लिख देता हूँ, माइनस से मल्टीप्लाई करके, तो ये ओवरऑल आपका बचेगा p minus Q और 12 में से सॉरी 21 में से 12 को माइनस करोगे तो ये आ जाएगा 9 प्लस का। अब ये जो वैल्यू है ये या तो 0 होना चाहिए या फिर 11 होना चाहिए, ऐसा आपने पढ़ा होगा, ठीक है, या फिर 11 का कोई प्रोडक्ट भी ले सकते हैं आप चाहो तो। तो p minus Q जो आएगा वो ओवरऑल माइनस में 9 तो नहीं लोगे 0 रखने से, तो 11 ले लो, तो 11 में से 9 माइनस करोगे तो आपका आ जाएगा 2। ठीक है, तो p minus Q जो है वो 2 है और p plus Q या तो आप 3 लोगे या फिर 12 लोगे। अब देखो यहाँ से एक बात समझिए आप, देखिए अब अगर आप 3 लेते हो तो यहाँ से p की जो वैल्यू निकालोगे, दोनों इक्वेशन मान लो ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, जो जरूरी नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ मान ही लो। अगर आप दोनों को प्लस करके हाफ करोगे तो p की वैल्यू निकलेगी, माइनस करके हाफ करोगे q की वैल्यू निकलेगी। लेकिन इस कंडीशन में दोनों ही डेसिमल वैल्यू आ रहा है। देखो अगर प्लस करके हाफ करेगा तो 5 का आधा 2.5 आएगा और p decimal value नहीं हो सकता है यहाँ पर, डेसिमल होने का मतलब वो 2 डिजिट में चला गया और वो यहाँ पर ले नहीं सकते हैं, p तो सिंगल डिजिट है। ठीक है, तो इसीलिए हम 3 नहीं ले सकते। अब 12 ले लो, अगर p plus Q को आप 12 लेते हो तो 12 और 2 14, तो p का मान दोनों को जोड़ लो, 14 का आधा 7 और q में दोनों को घटा लो यानी 10 का आधा 5 और दोनों का प्रोडक्ट 7 पच्चे 35। अब आप बोलोगे कि क्या ये इतना लंबा सॉल्व करना पड़ेगा? देखो लंबा नहीं है, अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर चुके हो इन टाइप के क्वेश्चंस को तो I think आप बहुत जल्द सॉल्व कराओगे और कम से कम टाइम में इस क्वेश्चन को आप सॉल्व भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं।
मुझे समझाना रहता है इसीलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा ले लेता हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो धनात्मक संख्याओं का में इतना का अंतर है, जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग किया जाता है तो भागफल बारह आता है और शेष तेरह बचता है, बड़ी संख्या के अंकों का योग क्या होगा, ठीक है। अब देखिए जनरली इस टाइप के क्वेश्चन में हम ऑप्शन भी यूज नहीं कर सकते, ना ही कोई और बहुत बड़ा ट्रिक यूज कर सकते हैं। बेटर होगा कि हम बेसिक से सॉल्व कर लें। बेसिक से सॉल्व करने में सबसे पहला आपके पास चीज़ है कि देखो जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से डिवाइड करते हैं, बड़ी संख्या को मैं मान लेता हूँ कि x है, ठीक है, और जो छोटी संख्या है उसको मैं मान लेता हूँ y। तो बड़ी संख्या को छोटी संख्या से डिवाइड करते हो, यानी y से अगर x को डिवाइड करोगे तो जो भागफल यानी कोसेंट आएगा वो 12 आएगा और जो रिमाइंडर आएगा वो 13 आएगा। अब यहाँ से आपने पढ़ा होगा कि इसका और इसका प्रोडक्ट और प्लस ये ये x के बराबर होता है, तो आप बोलोगे 12 इंटू वाई यानी कि बारह वाई और प्लस का 13 ये x के बराबर हो गया, यानी कि आप ये लिख सकते हो यहाँ से देखो, क्योंकि हमें बड़ी संख्या निकालना है, ठीक है, तो आप या तो यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो, ये बेटर होगा, या दो इक्वेशन बना लो जैसे आप बनाते हो। आप ये कह लो कि देखो x और माइनस का जो ट्वेल्व वाई है ये हो गया माइनस का थर्टीन, इसको इक्वेशन एक मान लो। दूसरा जो इक्वेशन बनेगा वो यहाँ पे दिया हुआ है आपके कि दोनों नंबर्स का जो डिफरेंस है वो ये है, यानी कि x और माइनस वाई ये डिफरेंस हो गया, ये कितना दिया है थ्री नाइन फाइव वन, ठीक है। इसको 12 से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये बनेगा 12x और माइनस का 12y, और 12 से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो बारह एकम बारह का दो, बारह पच्चीस साठ एक इकसठ, बारह नौ एक सौ आठ और छः एक सौ चौदह, ठीक है, और ग्यारह बच गया, बारह तीन छत्तीस और ग्यारह सैंतालीस। अब ये इक्वेशन सेकंड हो गया, इसमें से इसको माइनस कर लो आप, अगर माइनस करोगे तो आपको पता है कि ये कट जाएगा और ये बचेगा ग्यारह एक्स, और इसमें तो थर्टीन आपको ओवरऑल ऐड करना पड़ सकता है, पड़ना ऐड करना पड़ जाएगा। अच्छा यहाँ पर एक मिस्टेक है, ये माइनस का थर्टीन नहीं आएगा, प्लस का ही आएगा। तो ओवरऑल जब इसमें से इसको माइनस कर रहे हैं तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। माइनस करोगे तो देखो बारह में से ग्यारह यानी कि एक कम ही आएगा, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास फोर सेवन, और ये हो जाएगा आ, देखो बारह में से तीन गया नौ, ठीक है, और ये बचा दस में से एक गया ये भी नौ, और ये बच गया आपके पास तीन, ठीक है, यहाँ पर चार है तो ये तीन बच गया। ग्यारह से काट दो तो ग्यारह चौके चौवालीस और ग्यारह तिया तैंतीस, जीरो एक ग्यारह नौ निन्यानवे। एक्स की वैल्यू ये आ गई। संख्या के अंकों का योग बताना है तो चार तीन सात और नौ सोलह आएगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, एक परीक्षा में प्रत्येक सही प्रश्न के सही उत्तर के लिए पाँच अंक मिलते हैं प्लस में, और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए दो अंक माइनस में, यानी कि दो अंक काट लिए जाते हैं। जय ने सभी प्रश्नों के उत्तर दिए, यानी कि जितने क्वेश्चन है सबके उत्तर दे दिए, लेकिन उसे माइनस में बारह अंक प्राप्त हुआ है। आपको बताना है। अच्छा, इसमें यह भी दिया है कि उसने चार उत्तर सही दिए हैं, चार उसका उत्तर जो है वो सही है। तो आपको बताना क्या है, इंग्लिश में पढ़ लीजिए यहाँ पर, how many of his answers were incorrect, ठीक है, यानी कितना आंसर उसने गलत दिया है, ठीक है। अब एक बात समझो आप, पहले तो कि उसने माइनस में बारह अंक लाए, ये टोटल उसका मार्क्स है। आप अलग अलग भी जोड़ सकते हो, ठीक है, क्योंकि चार अंक उसका सही मिला, आ, सही है तो आप बोलोगे चार सही है तो चार गुना पाँच, ये बीस अंक उसका मिला। और प्लस मान लो एक्स क्वेश्चन गलत है तो आप लिखोगे एक्स, और हर एक गलत क्वेश्चन के लिए दो अंक कटते हैं तो माइनस दो, ये गलत क्वेश्चन के लिए हो गया, ये हो गया सही के लिए इतना मिला और ये गलत के लिए हर एक क्वेश्चन पर दो कटेगा, और ओवरऑल मिला कितना है उसको माइनस बारह, ये निकाल लो चार पच्चे बीस, तो माइनस का दो एक्स इक्वल टू बीस को उधर भेजोगे तो माइनस का बत्तीस, यानी एक्स का मान कितना आ जाएगा सोलह, यानी कि सोलह प्रश्न उसने गलत किए हैं। या आप चाहो तो ऐसे भी निकाल लोगे सीधे सीधे कि देखो भाई बीस अंक तो ऐसे प्राप्त कर लिया, चार सही आंसर किया यानी कि पांच चौके बीस अंक ऐसे प्राप्त कर लिया, लेकिन ओवरऑल माइनस बारह ही मिला, इसका मतलब कि उसने बीस से और बारह ज्यादा गलत किया है, यानी कि ओवरऑल बत्तीस गलत किया, और हर एक गलत के लिए दो अंक काटे जाते हैं तो बत्तीस कटने का मतलब कि सोलह उसने क्वेश्चन गलत किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब। चलिए जो अगला सवाल है वो है अपने पास, बोल रहा है कि x की वैल्यू ये है, y की वैल्यू ये है, 23x और a इंटू वाई का जो उच्चतम उभयनिष्ठ गुणनखंड है, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जिसको आप सामान्य भाषा में HCF बोलते हो, वो x और y से क्या है, डिविजिबल है। A का आपको पॉसिबल वैल्यू बताना है। सबसे पहले देखो किसके HCF की बात कर रहा है, ये बोल रहा है 23x और साथ में ay की। 23x का मतलब ये हुआ 23 और इंटू एक्स का मान हो गया 224। ay का मतलब a और y की वैल्यू है अपने पास 322। इसका जो HCF है वो आपको बोला है कि ये x और y दोनों से डिवाइड होना चाहिए। अच्छा बताओ HCF का मतलब क्या होता है, जो हाईएस्ट वैल्यू कॉमन हो जाए। आप चाहो तो इसको जरा ब्रेक करके आप लिखो कि ये ब्रेक करें अगर तो कितना बनेगा। आप बोलोगे कि देखो 16 से कटेगा क्या, ये 16 एक बार में 8 से कट जाएगा, लास्ट में 24 है तो 8 दूना 16 और 4 और 2 6 8 8 चौंसठ, आठ से कट रहा है, 16 से चेक कर लो, 16 एक बार में 6 और 16 से कट रहा है तो ये 16 और इंटू इसको लिख सकते हो 16 एक बार में, तो बचेगा आपके पास 4 और 2 6, तो 16 चौके चौंसठ, ये बन रहा है। कुछ और तो छूट गया ना, 16 एक बार में तो 4 और 2 6 और 4 16 चौके चौंसठ, नहीं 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 एक मिनट रुक जाओ, बेसिकली ये 16 और इंटू का 16 एकम सोलह, सोलह चौके चौंसठ, सोलह गुना चौदह बन रहा है। तो इसको हम ऐसे ना लिख के ऐसे लिख देते हैं कि ये 16 गुना दो और गुना का हो गया सात, चौदह को मैंने दो गुना सात लिख दिया और ये इंटू का 23 ऐसे ही रह गया। ये आ गया आपका पहले वाला वैल्यू। इसको भी ऐसे ही आप ब्रेक कर लो जरा, तो ये ए इंटू इसको ब्रेक करोगे तो ये देखो दो से तो कट जाएगा, दो और गुना कितना बनेगा, देखो two into one six one है ये एक सौ इकसठ। एक सौ इकसठ किससे कट सकता है, सात से कटेगा क्या, सात दूना चौदह और सात तिया इक्कीस, बिल्कुल ये कट जाएगा। तो ये हो जाएगा तेईस और गुणा में सात, इसको मल्टीप्लाई करोगे एक सौ इकसठ आ जा रहा है। अब दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर देख लो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी जो दोनों में कॉमन हो। आप बोलो कि तेईस कॉमन है एक तो, तो ये आ गया तेईस। दूसरी वैल्यू ये आप चाहो तो सात दूना चौदह यहाँ ले सकते हो और सात दूना चौदह इसमें भी है तो वो भी हमने ले लिया, यानी कि दोनों में से चौदह कॉमन हो गया और एक हो गया अपने पास तेईस कॉमन। ठीक है, देखो तेईस कॉमन हो गया और सात दूना चौदह कॉमन हो गया ये। अब फिर ये भी कह रहा है कि ये जो एच सी एफ आएगा ना, ये एक्स से, एक्स का मतलब 224 है और 224 का मतलब हमने निकाला है इसमें 16 गुणा दो गुणा सात से, ठीक है, और y से दोनों से डिवाइड हो जाएगा। Y का मतलब किससे डिवाइड हो जाएगा यार, 322 से 322 का मतलब हो गया दो, तेईस और सात, इनसे डिवाइड हो जाएगा। अब जरा चेक करो कि जो एचसीएफ अभी हमने निकाला है ये डिवाइड होगा इससे। आप बोलो कि दो और सात से तो डिवाइड हो जाएगा, चौदह है, तेईस से भी डिवाइड हो जाएगा, ये बात तो सही है, वाई से डिवाइड हो रहा है। लेकिन एक्स से डिवाइड होने के लिए देखो सात दूना चौदह से डिवाइड होना चाहिए, साथ ही साथ सोलह से भी डिवाइड होना चाहिए। तो चौदह से तो ये डिवाइड हो जाएगा, चौदह है तो, लेकिन सोलह नहीं है, यानी कि इसमें आपको सोलह ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये सोलह अगर आप ऐड करोगे तो ये एचसीएफ तो तभी हो पाएगा ना जब दोनों ही नंबर्स में सोलह अवेलेबल हो। आपने जिसका जिसका एचसीएफ निकाला है, जैसे मान लो एक नंबर आठ है, एक नंबर चार है, अब मैं पूछूं कि क्या एचसीएफ इसका आठ हो सकता है, आप बोलोगे नहीं। क्यों? क्योंकि आठ इसमें भी होना चाहिए, इसमें भी कॉमन होना चाहिए, तभी आप आठ कॉमन ले पाओगे। कॉमन लेने से मतलब है एचसीएफ। तो यहाँ अगर एचसीएफ में 16 आ रहा है, इसका मतलब कि 16 इस वाले वैल्यू में भी होना चाहिए और इस वाले वैल्यू में भी होना चाहिए। अब इस वाले में देखो ये तो फिक्स वैल्यू है जो कि x का वैल्यू है, ये जो a extra लिखा गया है इसी के बदले आपको 16 यूज करना पड़ेगा, तभी जाके 16 दोनों में कॉमन होगा और एचसीएफ में आ पाएगा। यानी a का वैल्यू क्या होगा, 16, ऑप्शन ए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो कह रहा है निम्नलिखित संख्या अगर 9 से पूरी तरह डिविजिबल है तो एंड और हैशटैग का मान बताना है क्या होगा। ऑप्शन बाद में चेक कर लेना, पहले आप देख लो 9 तो कट ही रहा है, 8 और एक 9 कट ही रहा है, ये बचा 5 और 6 और प्लस बच गया आपका एंड और हैशटैग। ठीक है, तो अब देखो इन दोनों का जो सम होना चाहिए बेसिकली वो कितना आना चाहिए, या तो 3 आ जाए तो ये 9 बन जाएगा, 3 किसी ऑप्शन में आ रहा है नहीं आ रहा है। अच्छा देखो अब 9 के बाद 9 से कटने वाला वैल्यू है 18, तो 18 होने के लिए इनका जो सम होना चाहिए वो 12 होना चाहिए, तभी तो 12 और 6 18 बनेगा। क्या किसी का सम 12 है? इसका सम 12 है। ठीक है, ये आप देख पा रहे हैं ना, ऑप्शन डी का सम 12 है, बाकी किसी में नहीं है। तो ऑप्शन डी जब एक बार सही मिल गया तो आगे बढ़ने की अब जरूरत नहीं है।
चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल अपने पास सिंप्लीफिकेशन का है। इसमें यहाँ पे थोड़ा एरर है, देखो पहले से मैंने लिख रखा है इसीलिए एक मिनट मैं इरेज ही कर देता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे थोड़ा सा एरर है आपको, यहाँ पे है ट्वेंटी सेवन ऑफ थ्री, ठीक है, मैं देख लेता हूँ। देखिए यहाँ ऐसे लिखा है ट्वेंटी सेवन ऑफ थ्री और इंटू का फाइव, ये फाइव आप हटा लो, ठीक है। अब हम सॉल्व करते हैं। देखो सॉल्व करोगे तो पहले आपको पता है कि डिवाइड और ऑफ में पहले ऑफ होता है, तो आप चाहो तो इसे ऐसे लिख लो। देखो इतने टर्म को आप ऐसे लिख सकते हो कि ये हो गया पच्चीस और बटा ये पहले कर लो बारह पच्चीस साठ और गुना का दो, और माइनस इसको कैसे लिखोगे आप नाइन और डिवाइडेड बाई पहले ऑफ वाला लिखोगे यानी कि सत्ताईस गुणा तीन और इंटू का फाइव ऊपर आ जाएगा, या फिर इसको एक बार मल्टीप्लाई कर लो और माइनस ये हो जाएगा फोर्टीन बाई ट्वेंटी एट और इंटू का फोर। काट पीट कर लो आप, ये पाँच पच्चे पच्चीस और ये बारह पच्चे साठ और ये दो छक्के बारह, ये हो गया नौ तिया सत्ताईस और ये चौदह दुना अट्ठाईस और दो दुना चार, तो यहाँ पर आ गया पाँच बटा छः और माइनस का पाँच बटा तीन तिया नौ और माइनस का दो, ठीक है। तो ये आप देखो कि एलसीएम कितना आ गया अपने पास दोस्त, नौ और छः का एलसीएम अट्ठारह। तो पहली बात कि जिसमें नीचे अट्ठारह आएगा वो आंसर हो सकता है, ठीक है। देखो जब अट्ठारह नीचे आ गया तो नाइन्टी वन पॉसिबल नहीं है नीचे, ठीक है, क्योंकि अट्ठारह को नाइन्टी वन नहीं बना सकते हैं। हो सकता है कि अट्ठारह कट जाए लेकिन वैल्यू निगेटिव में आएगी, इसलिए ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है। अब ये आप मान के चल सकते हो कि अगर ये कैंसिल आउट हो जाए तो नाइन आ सकता है। अगर ऐसा कुछ ऑप्शन होता तो ये भी कट जाता और ऑप्शन डी बच जाता। फिर भी अगर आपके पास टाइम की कमी हो तो आप डायरेक्ट ऑप्शन डी को मार्क कर सकते थे, ठीक है। चलो अब सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा छः तीन अठारह, पाँच तीन पंद्रह और माइनस नौ दूना अठारह, पाँच दूना दस और माइनस का छत्तीस, तो ये आपका आएगा minus thirty one by eighteen, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही है। आगे बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिंप्लीफिकेशन का है, स्टार्ट कर लेते हैं। देखो पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस और ये two to the power Q तो एट ही होगा, तो ये कटेगा तो वन बच जाएगा, तो ये छः सौ पच्चीस और एक आ गया छः सौ छब्बीस और माइनस ये सॉल्व कर लो आप, ब्रैकेट ले लेते हैं। देखो इसको सॉल्व करोगे ये सिक्सटीन और प्लस ये देखो यहाँ पर दो का स्क्वायर चार और चार से कट जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस क्योंकि डिवाइड का साइन है, और ये सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन आ गया। माइनस इसकी बात करोगे देखो दो से कट जाएगा, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस, तो आठ से काटोगे तो अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस और इस अट्ठारह से ये स्क्वायर कट जाएगा तो यहाँ बस अट्ठारह रह जाएगा, ठीक है। अब देखो ये हो गया छः सौ छब्बीस और माइनस ये इसमें से इसमें से दो इसको दे दो कि ये भी अट्ठारह बन जाए, फिर अगर ये अट्ठारह बन जाता है दो इधर ट्रांसफर करोगे तो इससे ये कट जाएगा और ये दो कम हो जाएगा तो फोर्टी सेवन रह जाएगा। माइनस कर लो, सोलह में से सात गया तो फिर बचेगा नौ, ठीक है, और यहाँ बच गया ग्यारह में से चार गया सात, ठीक है, तो सेवन और नाइन इसमें है तो ऑप्शन डी सही हुआ।
चलिए अगला सवाल जो है अपने पास इसमें बोला गया है कि तीन संख्याओं का जो एलसीएम है वो है अपने पास 1386, ठीक है, और तीनों नंबर्स के जो रेशियो है वो 3, 7 और 11 है। सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का सम बताना है। देखो ऐसे क्वेश्चन में मैंने बोला है कि पहले आप रेशियो को ही डायरेक्ट सम ले लो। सबसे छोटी है 3 और सबसे बड़ी है 11, तो सम कितना हो गया इनका, यानी कि योग हो गया 14। तो आंसर वही पॉसिबल है वो जो 14 से डिवाइड होगा, ये नहीं हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, ये हो गया, ये नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन सी सही आंसर है। बाकी आपको सॉल्व करना है तो आपको तरीका पता है, सब में एक्स लगा के आप मान लो, और चूंकि ये सारे ही इंटीजर प्राइम है तो सबका प्रोडक्ट आप इतना ले लो और फिर एक्स की वैल्यू निकालो, फिर जैसे आप करते हो कर लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मैं हमेशा वही तरीका प्रीफर करता हूँ जो आपको एग्जाम में कम टाइम में सॉल्व करके और सही आंसर दे। इनका एचसीएफ बताना है तो ये होमवर्क में रहने देता हूँ, ये बड़ा क्वेश्चन नहीं है। एचसीएफ यानी कि कॉमन ले लेना है। क्वेश्चन नंबर 10 पर आता हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर 10 है कि एक कर्मचारी के वेतन में पहले 15% की वृद्धि की गई, फिर बाद में 10% का कम किया गया, तो कितने प्रतिशत का परिवर्तन आ गया। ये आपको पता है 15% बढ़ा दिया गया तो प्लस 15 लिखोगे, 10% कम हुआ तो माइनस दस, और प्लस माइनस माइनस इसका जो प्रोडक्ट होगा 15 गुना दस डेढ़ सौ और 100 से डिवाइड करोगे तो 1.5, ये माइनस करोगे तो आ जाएगा 5 और 5 माइनस वन पॉइंट फाइव, तो ये आंसर सही होगा क्योंकि ये दोनों तो होने से रहे और ये भी ऑप्शन सी सही होगा। Question number 10 option C. Question number 11, चलिए 11 नंबर सवाल क्या है। दो उम्मीदवारों के बीच चुनाव में से 85% मतदाताओं ने अपना वोट डाला, जिसमें से 4% मत जो है वो अवैध घोषित कर दिए गए। एक उम्मीदवार को इतना मत मिला जो कि वैध मतों का 85% था। आपको बताना है कि कितने टोल, टोटल मतदाताओं की संख्या क्या थी। सीधे सीधे आप शुरू कर सकते हैं इसमें, क्या सीधे सीधे शुरू कर सकते हैं, जैसे आप सीधे लिख लो कि मान लो टोटल जो नंबर है वो x था, तो x में से 85% वोट डाला गया यानी कि 85/100, ठीक है। इसमें से 4% क्या है, अवैध हो गया, इनवैलिड, तो 96% वैलिड हुआ। अब ये जो वैलिड है इसमें से जो 85% मत मिला वो इसके बराबर है, तो इसका 85% ये किसके बराबर हो गया, 6 9 और 3 6 के। बस अब काट पीट लो, अगर काटते हो तो ये सत्रह पच्चे पिचासी, ठीक है, और ये बीस पच्चीस सौ, और ये भी सत्रह पच्चे पिचासी, और ये चार पच्चे बीस, और ये चार से कट जाएगा चौबीस चौके छियानवे, सत्रह से यही कट जाएगा कितनी बार में देखो, सत्रह चौके अड़सठ, एक तीन छः जीरो सत्रह आठ एक सौ छत्तीस, सत्रह से कटेगा सत्रह दूना चौंतीस और सत्रह चौके अड़सठ और चौबीस से चौ चौबीस, तो x की वैल्यू बस सौ गुना सौ यानी बस जीरो जीरो आएगा, दस हजार, ऑप्शन सी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12। दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में से आ, एक जो उम्मीदवार है वो वैध मतों का 60% प्राप्त किया और वो 180 मतों से निर्वाचित कर दिया गया यानी जीत घोषित कर दी गई। कुल वैध मतों की संख्या क्या है? कुल अगर 100% होते तो जीतने वाले को 60% मिले, यानी कि हारने वाले को कितने मिले होंगे, 40%। जीतने वाले को कितने ज़्यादा मिल गए, आप बोलोगे 20% ज़्यादा मिल गया, लेकिन सवाल में कितना ज़्यादा मिला है दोस्तों, 180। 20% की वैल्यू 180 है तो 100% की वैल्यू कितनी होगी, ये बीस पच्चीस सौ है तो ये अठारह पच्चीस नब्बे होगा यानी कि 900।
ऑप्शन डी सही है। चलिए अगला सवाल है कि स्वास्तिक ने पिछहत्तर हज़ार में एक लैपटॉप खरीदा और उसे दस परसेंट के लॉस पर अंजू को बेच दिया। अंजू ने वही लैपटॉप बीस परसेंट का प्रॉफिट लेकर के बेच दिया, तो अंजू ने कितने कीमत पर बेचा? देखो जो ओवरऑल प्राइस था वो था पिछहत्तर हज़ार, ठीक है। पहले को दस परसेंट का लॉस हो गया यानी कि नाइन्टी बाई हंड्रेड, अगले को बीस परसेंट का लाभ हो गया यानी कि एक सौ बीस बटा सौ। अब यहाँ से पहला बात कि जो डीएस होगा वो नाइन होगा क्योंकि इसमें नाइन है, ठीक है, वो कटने नहीं जा रहा है, तो डिजिटल सम नाइन होगा। और डिजिटल सम नाइन यहाँ भी पॉसिबल है, यहाँ भी, और ये आठ सात पंद्रह और पाँच बीस इसमें और इसमें पॉसिबल नहीं है। अब बाकी बात करोगे तो आप यहाँ से देखोगे कि ये दो जीरो से दो जीरो कट गया और इस दो जीरो से ये दो जीरो भी कट चुका है, यानी कि अभी भी जो बचा है उसमें आप कह सकते हो, देखो इसमें है, यहाँ भी नाइन है, इस दोनों में भी नाइन है, यानी दो बार नौ आएगा, तो ऑप्शन सी ही पॉसिबल है, डी तो गया क्योंकि इसमें दो बार नाइन है नहीं, ठीक है। ये बात आप समझ लीजिए। आगे बढ़ें, अब आप चाहो तो पूरा कैलकुलेट कर लो, कोई इशू नहीं है, आप मल्टीप्लाई कर लो पूरा। मैंने कैसे बता दिया क्योंकि ये भी थ्री से कटता है, यहाँ पे नाइन है ही और ये भी थ्री से कटता है, देखो ये इक्यासी बन रहा है, बस मैंने बस थ्री और नाइन काउंट कर लिया। क्वेश्चन नंबर, चलिए देखिए अगला सवाल जो है अपने पास वो ये है कि एक व्यापारी अपने माल यानी कि जो गुड्स है उसके पास उसका जो प्राइस है वो क्रय मूल्य से चालीस परसेंट अधिक कर देता है, फिर वो एक बटा पाँच भाग पर दस परसेंट का डिस्काउंट दे देता है, आधा माल जो है वो अंकित मूल्य पर और शेष जो है वो बीस परसेंट के डिस्काउंट पर बेचता है, उसका लाभ प्रतिशत बताना है। देखो ऐसे क्वेश्चन जनरली इजी लगते हैं लेकिन कैलकुलेटिव हो जाते हैं, लेकिन हमारे पास इसका तोड़ है। तोड़ क्या है आप देखना। पहले मैं मान लेता हूं कि चलो जो नंबर ऑफ आइटम्स है वो दस है और हर एक की जो सीपी है वो भी दस है, तो टोटल सीपी कितनी बन गई? तो आप बोलोगे टोटल सीपी बन गई सौ रुपये, ठीक है। अब क्वेश्चन के हिसाब से वो चालीस परसेंट बढ़ा देता है, तो मैं ये बढ़ा नहीं रहा हूँ, ये मैं लास्ट में बढ़ाऊंगा, ठीक है, यही ट्रिक है। पहले मैं ऐसे ही निकाल लेता हूँ नॉर्मली कि देखो एक बटा पाँच भाग, तो टोटल नंबर ऑफ आइटम अगर अपने पास दस है, इसका एक बटा पाँच भाग यानी कि आ, एक बटा पाँच कितना हो गया दो, इसको बेचा जाता है दस परसेंट के डिस्काउंट पर, यानी कि इसमें से दस परसेंट माइनस कर दो तो नौ रुपये के हिसाब से यानी अट्ठारह रुपये यहाँ मिल गए। फिर इसका आधा भाग देखो यहाँ पर आधा बोल रहा है, आधा यानी कि पाँच दूना दस, आधा पाँच हो गया, इसको बेचा जाता है वो सेम रेट पे अंकित मूल्य पर ही, अंकित मूल्य हम सीपी के बराबर अभी मान रहे हैं तो दस रुपये पर ही, यानी कि यहाँ से पचास रुपये। बाकी के जो तीन बच गए, क्योंकि पाँच और दो सात चले गए तो तीन बच गए, वो बेचा जाता है बीस परसेंट के डिस्काउंट पर, तो इसमें से बीस परसेंट डिस्काउंट दोगे तो आठ के हिसाब से आठ तिया चौबीस पर।
अब ये तीनों कितना बन गया, तो आप बोलोगे कि ये बन गया आठ और चार बारह, पाँच दो सात एक आठ और एक नौ, यानी कि नाइन्टी टू रुपीज़ अभी बन रहे हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, हमें पता है कि ये तो हमने उसी रेट पर निकाला है जो पहले था, दस ही माना था और दस पर ही निकाला है। तो अब बोलोगे कि देखो अब क्या है, अब आपको चालीस परसेंट बढ़ा देना है, क्योंकि क्वेश्चन के हिसाब से जो एक्चुअल प्राइस थी वो तो फोर्टी परसेंट ज़्यादा थी, तो हम फोर्टी परसेंट यहाँ पे बढ़ा देते हैं। अब हमने शुरू में यहाँ पर हर एक का को फोर्टी परसेंट नहीं बढ़ा के लास्ट में बढ़ा दिया। अब ये जीरो से जीरो कट जाएगा और चौदह दूना अट्ठाईस और चौदह नौ एक सौ छब्बीस और दो एक सौ अट्ठाईस, और ये दस से डिवाइड करोगे इतना, तो सौ से ये कितना ज़्यादा है, अट्ठाईस पॉइंट आठ ज़्यादा है, तो ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। आप चाहो तो इसे ऐसे भी समझ सकते थे, ऐसे ही कि देखो एक ही बार आप सीपी सौ मान लो, जिसमें मैंने नंबर ऑफ आइटम्स मान रखा है, कितना नंबर ऑफ आइटम्स ये माना है सौ, और हर एक का जो सीपी माना है वो एक माना है, और ये टोटल सीपी आप सौ मान लो, ठीक है, या चाहो तो जनरली सौ ही मान लो कुछ भी। अब इसमें से आप बोलोगे कि इसका वन बाई फाइव कितना हुआ, यानी कि बीस, इसको बेचा जाता है दस परसेंट के डिस्काउंट पर, इसका दस परसेंट डिस्काउंट दोगे यानी कि नब्बे परसेंट पर बेचोगे, ठीक है। तो फिर से अब सीपी हर एक का एक मान रहे हैं तो ये पॉइंट नाइन आ जाएगा, बात वही आ जाएगा, यहाँ से नौ दूना अट्ठारह बनेगा, और अलग अलग कैलकुलेट करोगे फिर से आपको ये रेट मिल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ मैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आता हूँ। ये कह रहा है कि एलिजाबेथ ने एक फर्नीचर स्टोर में गई वो और एक स्टडी टेबल खरीदी, उसे बीस परसेंट की छूट मिली। यदि उसे पच्चीस परसेंट की छुट्टी छूट मिलती तो वो एक हज़ार रुपये और बचा लेती। देखो पहले बीस परसेंट का डिस्काउंट मिला, फिर पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिलने से उसके पास एक हज़ार रुपये बचते। लेकिन यहाँ देखो डिफरेंस कितने का आ रहा है, आप बोलोगे पाँच परसेंट के इसकी वैल्यू अगर हज़ार बन गया तो ये पाँच दुना दस, एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई दो, दो सौ, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी बनती बीस हज़ार। तो ऑप्शन बी सही है यहाँ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की अगर बात करें सोलह की, तो ये कह रहा है दस परसेंट और पाँच परसेंट की क्रमिक छूट के बाद कोई वस्तु इतना में बेची जाती है तो प्रारंभिक मूल्य क्या था। उल्टा कॉन्सेप्ट लगा दो, इतना लिख दो दस परसेंट का डिस्काउंट है तो सौ बटा नब्बे, पंद्रह परसेंट का पाँच परसेंट का डिस्काउंट है तो सौ बटा पिचानवे, बस इसको कैलकुलेट करना है। तो उन्नीस पहले नौ से इसको काट लो तो ये नौ तिया सत्ताईस और नौ अट्ठे बहत्तर यही बचेगा। और ये देखो उन्नीस पच्चे पिचानवे और उन्नीस दूना अड़तीस, और ये पाँच से कटेगा बीस पच्चीस सौ, तो बीस दूना चालीस ये ऑप्शन होगा, ठीक है। और ये एक जीरो और कट रहा है, चालीस मैंने बस डिजिट मिला लिया, ये हुआ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि एक राशि जो है वो दो साल में इतना रुपए बन जाती है, ठीक है, जब ब्याज चार परसेंट वार्षिक रूप से संयोजित होता है तो राशि क्या है। ठीक है, देखो चार परसेंट का मतलब आपको पता होगा कि पच्चीस से छब्बीस बनना, चार परसेंट होता है एक बटा पच्चीस, पच्चीस पे एक का ब्याज मिलेगा तो पच्चीस से छब्बीस बनेगा, जिसमें ये है प्रिंसिपल और ये है अमाउंट। दो साल की बात है तो आप ये दो बार लिखोगे पच्चीस से छब्बीस, ये बन गया छः सौ छिहत्तर और ये बन गया छः सौ पच्चीस, ठीक है। और दो वर्ष में क्वेश्चन के हिसाब से इतना रुपये हो जाता है, यानी छः सौ छिहत्तर की जो वैल्यू है वो दे रखा है आपको सेवन फोर थ्री सिक्स, और आपको बताना है कितने की वैल्यू तो आप बोलोगे आपको 625 की वैल्यू बतानी है, ठीक है। अब इससे इसको काट लो आप, 26 से या 13 से काटो दो तीन बार, ठीक है। इससे काटोगे देखो यूनिट डिजिट पे वन है, ये बात तो आप समझ रहे हो ना। तो 6 में यूनिट डिजिट पे 6 कैसे आ सकता है, 6 में क्या चीज़ से मल्टीप्लाई करोगे तो 6, या तो आप 1 से मल्टीप्लाई करो या फिर 6 से मल्टीप्लाई करो, यही हो सकता है ना, 1 से या 6 से। लेकिन यहाँ 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 25 ही आएगा। चलो काट लो फिर, उपाय यही है आपके पास, ठीक है। अगर काटते हो तो ये 13 से कटेगा, इसको 13 से काट लो, तेरह चौके बावन, तेरह पच्चे पैंसठ, ठीक है, तेरह पच्चे पैंसठ, तो पाँच चार नौ, तेरह सत्ते इक्यानवे और तेरह दूना छब्बीस। फिर से तेरह से काट लो, तेरह चौके बावन और फिर बचा आपके पास कितना, तेरह चौके बावन, ये हो गया। और ये दो बार तेरह तेरह से कट गया है तो इसमें ये छब्बीस का स्क्वायर है तो बस चार बचा, चार से ग्यारह चौके चौवालीस, तो आंसर आया आपका जो वो छः सौ पच्चीस होगा और इंटू का ग्यारह, तो ये पाँच पाँच और दो सात, देखो सात और पाँच लास्ट में आएगा, सब में है पाँच, पाँच और दो सात, और फिर आपके पास आ जाएगा छः और दो आठ, आठ सात पाँच ऑप्शन डी में है, तो ये हो। लेकिन अब मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन में बेटर होता कि हम परसेंटेज फॉलो कर लेते। चार परसेंट के हिसाब से दो साल का सीआई कितना बनता, चार दूना आठ और पॉइंट चार चौका सोलह, ये सीआई है, तो अमाउंट कितना बनता, आप बोलते एक सौ आठ और पॉइंट सोलह, फिर आप बोलते एक सौ आठ और पॉइंट सोलह की वैल्यू तो यहाँ पे दे रखी है सेवन फोर और थ्री सिक्स, और सौ परसेंट की वैल्यू आपको बतानी है, तो इससे थोड़ी नीचे आएगी, लेकिन आप यहाँ से आप डिजिटल सम अप्लाई कर सकते थे। आठ और एक नौ लेंगे नहीं तो छः और एक ये सात है, तो क्या करोगे दोनों साइड सात से सात है तो इधर आप चार से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, और फिर डीएस ले लो इसका। तो आप डीएस लेते हो तो छः और तीन नौ लेते नहीं, सात चार एक ग्यारह का डीएस दो होता तो चार दूना आठ, यानी कि डिजिटल सम जिसमें आठ बन जाए। इसमें देखो सात और दो नौ लेंगे नहीं, छः पाँच एक ग्यारह का डीएस दो आएगा, सात सात चौदह और पाँच उन्नीस यानी डीएस एक आ गया, ये हो गया छः और पाँच ग्यारह और सात अट्ठारह, तो अट्ठारह तो लेंगे नहीं क्योंकि नौ बन रहा है, तो डीएस फाइव, ये तो कोई आंसर नहीं हुआ, इसको आप चेक कर लो। तो आप बोलते देखो आठ छः और आठ चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, तो एक बचा नौ को लेंगे नहीं, सात और एक आठ इसमें बच रहा है, ये हो गया। देखो ये थोड़ा फास्ट तरीका है, वैसे भी तीन ऑप्शन कट गए थे तो एक डी ऐसे ही आंसर बच रहा था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, इतना और इतना का मध्य अनुपाती, ये होमवर्क हो गया, मध्य अनुपाती इतना आसान क्वेश्चन है, बताने की जरूरत नहीं। क्वेश्चन नंबर एटीन, पहली और दूसरी राशि का अनुपात इतना है, यदि योग पहला योग क्या होता है इतना है तो दूसरा योग क्या है। पहला यानी कि पहला नंबर, तो ये सात पच्चे पैंतीस है तो आठ पच्चे चालीस होगा। देखो सात की वैल्यू अगर पैंतीस है पांच गुना तो आठ की वैल्यू चालीस होगी। चलिए अगला सवाल देखिए, अगले सवाल में क्या बोला गया है कि 120 किलोमीटर की एक यात्रा के दौरान राही ने पहले 60 किलोमीटर की दूरी 60 की स्पीड से और अगले 30 किलोमीटर की दूरी 60 की स्पीड से और बाकी की जो दूरी बची है 30 किलोमीटर की वो 30 की स्पीड से चली, तो इस गति में आपको बताना है ये पूरे औसत गति क्या हुई। देखो औसत गति बताने के लिए आपको एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, ये टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, लेकिन ये भी पढ़ा होगा ये तभी अप्लीकेबल होता है जब डिस्टेंस क्या हो, डी वन और डी टू सेम हो, दो बार का डिस्टेंस सेम हो। तो मैं एक काम कर सकता हूँ यहाँ पर, जरा आप देखना ध्यान से मैं क्या दिमाग चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप चाहो तो इसको बेसिक से कर सकते हो, सबका अलग अलग total distance upon total time करके कुल दूरी बटा कुल समय, ठीक है, वो भी मुश्किल नहीं होगा, ठीक है। कुल दूरी बटा कुल समय आप इजीली निकाल लोगे। कैसे निकालोगे? कुल दूरी आप बोलोगे 120 ही है, ठीक है, लेकिन कुल समय आप निकालोगे तो देखो 60 किलोमीटर की दूरी 60 की स्पीड से चला यानी एक घंटा लगा। फिर अगला 60 किलोमीटर की दूरी जो है, सॉरी 30 किलोमीटर की दूरी जो है वो 60 की रफ्तार से चला यानी आधा घंटा लगा। अगला 30 की जो दूरी है वो 30 की रफ्तार से चला यानी एक घंटा। तो ये हो गया 120, ये कुल दूरी लिखा है और कुल समय लिखा है। ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार और एक पाँच बटा दो, तो नीचे पाँच ऊपर दो, ये पाँच से चौबीस बचे एक सौ बीस और चौबीस दूना अड़तालीस यानी ऑप्शन ए। लेकिन इससे अच्छा क्या रहता कि पहले आप टू एक्स वाई लगा लेते अगले तीस तीस के लिए, ठीक है, और फिर जितना आता उसके साथ आप इस साठ को निकाल लेते। जैसे मान लो मैंने देखा कि ये तीस किलोमीटर है, ये भी तीस किलोमीटर है, इनका जो स्पीड है वो ये दे रखा है, तो यहाँ से एवरेज स्पीड इनका कितना निकलता, टू एक्स वाई यानी कि साठ इंटू का तीस और बटा एक्स प्लस वाई यानी कि नब्बे। तो ये तीस या नब्बे और दो से तीस दुना, सॉरी तीस या नब्बे और तीन से बीस या साठ, तो बीस दुना चालीस आ जाता। अब ये चालीस की रफ्तार हो गई अगली साठ किलोमीटर के लिए, और ये साठ इसके साथ आप फिर ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो तो एक हो गया टू और फिर एक्स के जगह पर साठ ले लो और वाई के जगह पर चालीस जो आ रखा है और अपन सौ, ये दो जीरो से दो जीरो छः चौके चौबीस दूना अड़तालीस, ये भी ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट पे आते हैं। एक कोचिंग सेंटर में पैंतालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में अंग्रेजी के परीक्षा के अंकों का औसत बावन है। चालीस अंकों के औसत वाले छह लड़कों ने एक समूह से कक्षा छोड़ दिया। छह लड़कों का एक समूह कक्षा छोड़ देता है और तैंतालीस अंकों के औसत वाले आठ लड़कों का एक अन्य समूह कक्षा में शामिल हो जाता है, तो कक्षा का नया औसत क्या हो। चलिए अब एक बात समझिए आप, मान लीजिए टोटल चालीस अंक वाले छह छात्र छोड़ देते हैं, छह लोग गए और वो चालीस चालीस लेके गए, एवरेज कितना था बावन, चालीस चालीस लेके गए यानी कि बारह कम लेके गए हैं, तो बारह उन्होंने यही ग्रुप के लिए छोड़ दिया, बारह बारह और छह बच्चे थे यानी कि बारह छक्के बहत्तर उन्होंने यही ग्रुप के लिए छोड़ दिया। अब बाकी के जो बच्चे आते हैं, आठ बच्चे आते हैं, देखो आठ बच्चे आते हैं और हर एक फोर्टी थ्री अंक लेके आते हैं, तो बावन से कितने कम लेके आते हैं, तो आप बोलोगे नौ अंक कम लेके आते हैं, और ये आठ बच्चे हैं यानी कि ये बहत्तर कम लेके आते हैं। उधर बहत्तर वो छोड़ के गए थे, ये बहत्तर कम ही लेके आ रहे हैं, तो ये प्लस माइनस तो कैंसिल आउट हो गया, डेविएशन जीरो हो गया। इसका मतलब कि एवरेज जितना पहले था अभी भी उतना ही रहेगा, कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि जो पहले चाल, चालीस अंक वाले छह लड़के गए थे तो देखो एवरेज बावन था तो वो बावन ना लेके चालीस लेके चले गए, यानी कि सबने बारह बारह अपने हिस्से का छोड़ दिया, यानी कि बहत्तर यहीं पर छोड़ दिया ग्रुप के लिए। अब देखो जो अगले आठ बच्चे आते हैं वो बहत्तर कम ही लेके आए हैं, यानी कि ये दोनों मेंटेन हो जाएगा, ठीक है, डेविएशन जीरो हो गया, तो ओवरऑल जो एवरेज होगा वो उतना ही रह जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं। अंकिता बीस दिनों में एक पांडुलिपि लिख सकती है, अपनी सहेली के साथ वो बारह दिनों में लिख सकती है। अब सौम्या अकेले, यानी कि उसकी जो सहेली है अकेले वो लिपि कितने दिन में लिख सकती है, ये भी क्वेश्चन मैं करता हूँ स्किप, क्योंकि ये क्वेश्चन है इजी, ये आपको करना है खुद से। अगला सवाल है, रीना, वीना और विमला एक काम के लिए चार, आठ और बारह घंटे लगाती हैं, वे एक साथ मिलके। अब बताओ ऐसे ऐसे को फिर से मैं स्किप कर दूं तो आप बोलो कि इतने क्वेश्चन स्किप कर रहे हैं। चार है, आठ है और बारह है, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा इनका एलसीएम, जिसको आप चौबीस मान सकते हो, तो इसका एफिशिएंसी हो जाएगा चार छः के चौबीस, आठ तिया चौबीस और बारह दूना चौबीस। तो टोटल काम चौबीस है और टोटल एफिशिएंसी हो गया छः तीन नौ और दो ग्यारह, तो ग्यारह दूना बाईस और दो बटा ग्यारह, तो ऑप्शन डी आ रहा है। चलिए जो अगला सवाल है इसमें आपको बोला गया है एक कार तीन बजे चलना शुरू करती है पचास की रफ्तार से, एक दूसरी कार है वो चार बजे चलना शुरू करती है पिछहत्तर की रफ्तार से और ये पीछा करती है पहले कार का, तो दोनों कार किस टाइम पर मिलेगा। देखो सबसे पहले आप ध्यान दे दो कि जो तीन बजे चलता है दोस्तों वो पचास की रफ्तार से चलता है और दूसरी कार जो है वो चार बजे चली है, तो तीन बजे से चार बजे के बीच एक घंटे का फर्क आ गया। इस एक घंटे में पहली कार तो जो पचास की रफ्तार से चली होगी वो डिस्टेंस कवर कर चुकी होगी, पचास की रफ्तार के हिसाब से एक घंटे में पचास किलोमीटर दूरी चल लिया होगा, ठीक है। अब दूसरी कार उसी डायरेक्शन में चलती है उसको पीछा करने के लिए, तो टाइम आपको पता है टाइम कैसे निकलता है, डिस्टेंस बाई स्पीड करके। डिस्टेंस लिख दोगे कि पचास किलोमीटर ऑलरेडी हो चुका है, पहले जब वो पहले चली है तो पचास किलोमीटर का डिस्टेंस, तो फर्क आ गया दोनों में। और नीचे आप लिखोगे स्पीड, स्पीड कैसे लिखोगे, दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो दोनों की स्पीड को माइनस करोगे, पिछहत्तर में से पचास माइनस करो पच्चीस, तो पच्चीस दूना पचास यानी दो घंटे बाद वो उसको पकड़ लेगी, ठीक है। अब दो घंटे बाद अगर पकड़ेगी तो दो घंटे बाद टाइम कितना हो जाएगा, चार बजे ये लास्ट वाली शुरू करी है चलना, उसमें दो घंटे बढ़ा दो तो छः बजे पकड़ लेगी वो। चलिए अगला सवाल देखिए दोस्तों, दौड़ का क्वेश्चन आ गया रेस का। ढाई सौ मीटर की दूरी तय करने के लिए ए पच्चीस सेकंड का समय लेता है, जबकि वही दूरी तय करने के लिए बी तीस सेकंड का समय लेता है। एक किलोमीटर की दौड़ में ए बी को कितने मीटर की बढ़त दे जिससे कि मैच टाई हो जाए। देखो बढ़त देने का मतलब क्या हुआ और मैच टाई भी कराना है। बढ़त का मतलब होता है कि जैसे मान लो ए यहाँ से स्टार्ट करेगा तो बी को कुछ डिस्टेंस का डिस्काउंट दे दिया गया और यहाँ मान लो पहुँचना है, ये डेस्टिनेशन है, तो बी को बोल दिया गया कि चल भाई तू कुछ आगे से ही दौड़, यहाँ से तू शुरू करेगा और ये यहाँ से शुरू करेगा और दोनों सेम टाइम पर पहुँचे, या फिर बढ़ अपना हार जीत भी हो सकता है इस केस में। बढ़त का मतलब यही है। क्वेश्चन के हिसाब से मैच टाई हो जाएगा, यानी कि दोनों सेम टाइम पे पहुंचेंगे, जिस टाइम बी पहुंचेगा उसी टाइम ए पहुंचेगा, यानी कि मैच होना है टाई।
तो दोनों के लिए अगर टाइम सेम हो गया तो आप एक बात तो समझते होगे, टाइम सेम होने की कंडीशन में जो स्पीड का रेशियो होता है वही डिस्टेंस का रेशियो होता है। स्पीड का रेशियो क्या होगा, तो आप बोलोगे टाइम के रेशियो का उल्टा। स्पीड का रेशियो अगर मैं ए और बी के लिए लिखूं तो इनके टाइम का रेशियो क्या है, ए का जो टाइम है वो 25, तो उल्टा हो जाएगा, 25 यहाँ आ जाएगा और 30 यहाँ आ जाएगा, यानी कि ये रेशियो बन गया 6 और 5 का। अब देखो ये जो पूरा डिस्टेंस है ये कितना है दोस्तों, एक किलोमीटर की दौड़ की बात कर रही है, पूरा डिस्टेंस एक किलोमीटर है यानी कि हजार मीटर है। और वो ए तो शुरू से लेके लास्ट तक कवर करेगा, यानी कि ए को पूरा कवर करना है। ए यानी छः की वैल्यू कितनी हो गई आपके पास, हजार मीटर। तो आपको बताना है कि बी कितना कम दौड़ेगा। देखो बी ए से जितना कम दौड़ेगा वही यहाँ पर हो गया बढ़त ना, तो यहाँ पर वन यूनिट कम चल रहा है तो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इससे काट दो तो ये 500 और बटा तीन आ जाएगा। 500 बटा तीन का मतलब सोलह तीन अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस और फिर छः तीन अट्ठारह, तो एक सौ छियासठ से शुरू होगा ऑप्शन सी। एक और तरीका आप ऐसे भी कर सकते थे कि देखो भाई अगर हजार मीटर की बात करें तो 25 सेकंड में 25 सेकंड में जो ए है वो 250 मीटर चल लेता है, तो हज़ार मीटर चलने में कितना टाइम लग जाएगा इसको, ये फोर टाइम्स हो गया तो ये भी फोर टाइम्स यानी कि 100 सेकंड लगेंगे। 100 सेकंड में ए हज़ार मीटर चलेगा। अब देखो अगर 100 सेकंड में वो हज़ार मीटर चलेगा तो इसी 100 सेकंड अगर बी को चलने के लिए कहा जाए तो बी 100 सेकंड में कितना चलेगा, आप बोलोगे कि बी का जो स्पीड है वो 250 मीटर चलता है 30 सेकंड में बी, तो बी का स्पीड कितना हो गया दोस्त, 250 और बटा तीस, लेकिन उसे 100 सेकंड तक चलाना है तो 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 0 से 0, यानी कि वो 2500 और बटा तीन इतना मीटर का दूरी तय करेगा। कब, जब ए जो है वो 1000 मीटर तय करेगा। तो कितने मीटर का कम उसने डिस्टेंस कवर कर लिया, दोनों को माइनस कर लो, दोनों को माइनस करोगे तो 500 बटा तीन मीटर आ जाएगा। यानी कि इस तरह से भी आप निकाल पाओगे कितने का उसको डिस्काउंट दिया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 26, एक ट्रेन उसी दिशा में चल रही है 4 की स्पीड से और 6 की स्पीड से चल रहे दो व्यक्तियों को एक ट्रेन उसी दिशा में, यानी कि जिस दिशा में ट्रेन जा रही है उसी दिशा की बात कर रहा है, 4 और 6 की स्पीड से दो व्यक्ति चल रहे हैं, दोनों को 12 और 14 सेकंड में पार कर जाती है, तो ट्रेन की चाल बतानी है। ठीक है, अच्छा एक बात समझिए यहाँ पर जरा, चलिए देखिए अब क्या कर सकते हैं। सबसे पहले मान लो ट्रेन की जो स्पीड है उसको मैंने मान लिया एक्स किलोमीटर पर आवर। अब आपको पता है कि जब भी वो आदमी को पार करती है ट्रेन तो जो डिस्टेंस होता है वो ट्रेन की लेंथ के बराबर होता है। अभी मान लो दोनों ही केस में जो ट्रेन की लेंथ होगी वो तो सेम होगी, यानी डिस्टेंस सेम होगा। पहले केस में बताओ डिस्टेंस कितना बनेगा, तो आप बोलोगे चाल गुना समय। चाल कितना है तो आप बोलोगे ट्रेन की चाल है एक्स, इसमें से आदमी की चाल फोर माइनस कर दो, क्योंकि ये सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो ये हो गया चाल और गुना समय, पहले केस में कितना लगा है बारह सेकेंड, ये हो गया पहले केस का डिस्टेंस। दूसरे केस का डिस्टेंस भी यही आएगा, दूसरे में चाल कितना होगा, ट्रेन की चाल और माइनस आदमी की चाल, यानी कि छः, ये चाल हो गया और गुना समय यहाँ पे चौदह लग रहा है।
ठीक है। तो ये हो गया आपके पास बारह एक्स और माइनस बारह चौके अड़तालीस और ये हो गया चौदह एक्स और माइनस चौदह छक्के चौरासी। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो चौदह में से आठ गया छः और दो से डिवाइड करोगे तो आठ लास्ट में आएगा, यानी कि ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पर आ जाते हैं अब। ये देखो कह रहा है s minus one by s minus eight बीस है तो इसका क्यूब क्या होगा। ऐसा मैंने एक पिछले सेट में भी क्वेश्चन कराया था। आप क्या करो, इधर भी आठ माइनस कर दो और इधर भी आठ माइनस कर दो, तो s minus eight और minus one by s minus eight, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी बारह। अब यहाँ से अगर इसका क्यूब निकालना है तो आपको पता है कि ये होगा बारह का क्यूब और माइनस है तो प्लस बारह तिया कितना होगा छत्तीस। बारह का क्यूब कितना होता है सत्रह सौ अट्ठाईस और प्लस का छत्तीस, तो आठ छः चौदह का चार और तीन दो पाँच और एक छः, ठीक है, लास्ट में छः और चार आएगा और फिर ये सत्रह का सत्रह, तो ऑप्शन बी आएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, ये x square plus one by x square ninety eight है तो x plus one by x, आपको पता है मैंने बताया था कि प्लस निकालना हो तो इसमें दो प्लस करके और अंडर रूट ले लो तो ये सौ का अंडर रूट दस आएगा। ये इजी क्वेश्चन है, मैंने पहले बहुत बार बता रखा है, ठीक है। तो अट्ठाईस का ए हो गया। अगले में कह रहा है कि ये जो समीकरण दिया गया है ये वाला दो समीकरण है या एक ही समीकरण है, दो इक्वेशन है, ठीक है। If the इक्वे इंग्लिश में पता नहीं क्या कह दिया, पूरा लिखा नहीं, हिंदी में आप देख लो। यदि समीकरण एक तो ये हो गया और दूसरा ये इक्वेशन हो गया, दोनों के मूल उभयनिष्ठ हैं, यानी कि दोनों के जो रूट्स हैं वो सेम हैं, उभयनिष्ठ का मतलब कॉमन, तो आपको पी बाई आर की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। देखिए अब ये सवाल करने के लिए पहले आपको थोड़ा बेसिक पता होना चाहिए जो टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि दो इक्वेशन के रूट्स कॉमन कब होते हैं, जब A one by A two, ये ऐसे लिखो आप, B one by B two और ये C one by C two, ये तीनों सेम हो तभी रूट्स कॉमन होते हैं। ये सेम हो, A one A two B one B two, ये सब क्या है, अगर आपने टेंथ में पढ़ा हुआ तो आपको याद होगा। देखो सबसे पहले हमें इसको सिंप्लीफाई करके लिखना होगा। ये कितना है तो आप बोलोगे कि ये है अपने पास 21 और k और एक्स स्क्वायर प्लस का 24 के और प्लस का आर एक्स और प्लस का 14 एक्स स्क्वायर और माइनस का 9 इक्वल टू जीरो। तो आप एक्स स्क्वायर वाले को एक साथ लिख दो और बिना एक्स वाले को एक साथ, ठीक है। तो इसको मैं इसके साथ लिख देता हूं, तो अगर आप इनमें एक्स स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो यह आ जाएगा इक्कीस के और प्लस का चौदह, ठीक है, और प्लस का ये हो गया अपने पास आर एक्स और प्लस का इसको मैं इसके साथ लिखता हूँ बिना एक्स वाले को, ठीक है। एक बार एक्स स्क्वायर जो अपना स्टैंडर्ड फॉर्म होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का उसमें मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये बनेगा अपने पास चौबीस के और माइनस का नौ इक्वल टू जीरो। ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया। ऐसे ही सेकंड को आप रेडी करो तो ये बनेगा, देखो ये के के साथ सेवन एक्स स्क्वायर और ये प्लस टू एक्स स्क्वायर, तो इसमें से अगर एक्स स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो ये आ जाएगा सेवन के और प्लस का टू और प्लस का ये बीच में पी एक्स आपका रहेगा और प्लस जो अगला आएगा वो आएगा यहाँ से एट के और यहाँ से माइनस का थ्री, ये आ गया एट के और माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो, ये हो गया इक्वेशन टू। अब देखो A one by A two और B one by B two, अगर A one by A two और B one by B two equal लेते हो तो कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि ये अलग अलग है, लेकिन अगर इस दोनों को सेम करते हो तो देखो इसमें से थ्री कॉमन लोगे तो ये इतना ही आएगा तो कट जाएगा। तो मैं लास्ट वाले दो का यूज कर रहा हूँ, देखो B one by B two और C one by C two के सेम कर रहा हूँ, या आप चेंज करके भी लिख सकते हैं, B two by B one लिख दो तो आप पी बाई आर लिखोगे क्योंकि यही निकालना है, और फिर C two by C one लिख दो तो ये हो जाएगा एट के और माइनस थ्री, और ये जो है इसमें से भी अगर मैं थ्री कॉमन ले लूँ तो ये भी आएगा एट के और माइनस का थ्री, तो ये कट जाएगा तो पी बाई आर कितना बच जाएगा वन बाई थ्री, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट सही है। अगला सवाल है एक समलंब के आकार के मैदान का क्षेत्रफल जो है वो इतना है, इसकी दो समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी 35 फुट है और दोनों समा और समांतर भुजाओं में से एक की लंबाई 42 फुट है, ठीक है। तो आपको दूसरी समांतर भुजा बतानी है। देखो आपको ये पढ़ा, आपने ये पढ़ा होगा कि जो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है ट्रेपेजियम का एरिया, ये होता है one by two into sum of parallel sides, यानी कि समांतर भुजाओं का योग। तो समानांतर भुजाओं का जो उनके बीच का योग है वो एक तो बयालीस है तो आप बयालीस लिख लो, दूसरा नहीं पता है तो मान लो मैंने एक्स लिख दिया, और इंटू का हाइट या उनके बीच की दूरी ये होता है पैंतीस, और ये दे कितना रखा है आपको सत्रह सौ पिचासी। बस अब ये आप पैंतीस से काटो या सात से काट लो दोनों साइड, सात पच्चे पैंतीस, इसको सात से काटोगे सात दूना चौदह, सात पच्चे पैंतीस और सात पच्चे पैंतीस, फिर पाँच से काटो पाँच पच्चे पच्चीस और पाँच एकम पाँच, ठीक है। तो ये बयालीस एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, इससे मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ दो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई साठ, यानी कि ऑप्शन ए सही है। चलिए अगला सवाल जो है पाँच पाँच मीटर त्रिज्या के एक वृत्त में ए बी और सी डी प्रत्येक आठ सेंटीमीटर लंबाई की दो सम, समान और समानांतर जीवाएं हैं, तो जीवाओं के बीच की दूरी क्या है ये आपको बतानी है। अच्छा मान लो ये एक सर्कल हो गया, इसमें ये कह रहा है, चलो मैं थोड़ा बड़ा सर्कल बनाता हूँ, ये हो गया एक सर्कल, ठीक है, इसमें ये सेंटर हो गया। अब एक ये मान लो मैंने बना दिया कॉर्ड और एक ये कॉर्ड, दोनों का लेंथ सेम है और आठ आठ है, और इनके बीच का डिस्टेंस बताना है, यानी कि ये लेंथ बतानी है, ठीक है। ये मान लो सेंटर है अपना, सेंटर को मान लो मैंने ओ बोल दिया, ठीक है। अब ओ बोल दिया, अगर रेडियस फाइव है तो ये फाइव हो गया, और ये पूरा जो डिस्टेंस है वो कितना है एट, क्योंकि कॉर्ड एट है तो ये हाफ हो जाएगा, क्योंकि पता है कि यहाँ से अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो ये आधा आधा बनता है, तो ये चार हो गया।
अब ये चूंकि 90 डिग्री है तो ट्रिपलेट लग जाएगा तीन चार पाँच वाला, ये चार है ये पाँच है तो ये तीन बनेगा, और ये तीन है तो ये भी तीन बनेगा, क्योंकि दोनों ही जो जीवाएं हैं वो समान लंबाई की हैं। तो दोनों अगर सेम लंबाई की जीवाएं होती हैं तो सेंटर से उनका डिस्टेंस भी सेम रहता है, यानी कि ये अगर थ्री है तो ये भी थ्री होगा, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया सिक्स। आपको बताना है कि देखो इसके बीच ये जो कॉर्ड है और ये कॉर्ड है, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है ये वाला, तो ये छः बनेगा और छः आंसर होगा। ऑप्शन यहाँ पर थोड़ा गलत लिख दिया गया है, ये नहीं होगा बेसिकली, ये one two three four option basically लिखा गया है, वन टू थ्री फोर जो आप देख रहे हैं, बाकी ये सही है फाइव सिक्स और थ्री एट, तो इसमें से जो ऑप्शन बी है वो सही है। अगला सवाल question number thirty two, triangle ABC में twice of angle A, thrice of angle B and six times of angle C, ये सेम है, तीनों का में से सबसे बड़ा कोण बताना है। अच्छा इनका रेशियो अगर मैं पूछूं कि कोण ए रेशियो कोण बी रेशियो कोण सी बताओ तो आपका क्या बोलोगे? देखो इन सबका एलसीएम छः है तो सबको डिवाइड करो, छः में सबसे डिवाइड कर दो, दो से डिवाइड कर दोगे दो तिया छः, और तीन से डिवाइड कर दोगे तीन दूना छः और ये एक आएगा। अब इनका सम तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो यहाँ से तीन दो पाँच और एक छः की वैल्यू अगर एक सौ अस्सी हुई तो एक की वैल्यू तीस और सबसे बड़ा तीन है तो तीन की वैल्यू तीस तिया नब्बे, तो सबसे बड़ा एंगल जो आएगा वो नब्बे आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, यदि एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का कर्ण दस है, समद्विबाहु का मतलब जिसमें दो साइड सेम हो, पहली बात की ये दो साइड सेम है, समकोण भी है यानी कि एक एंगल इसमें 90 डिग्री भी है, इसका कर्ण यानी कि हाइपोटेनस कितना है टेन है, तो बाकी दो भुजाओं की लेंथ अगर ये सेम है, आपको पता है ये टेन है, देखो ये वन है ये वन है तो ये रूट टू होता है, तो रूट टू की वैल्यू अगर टेन है तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी टेन बाई रूट टू। ठीक है, इसको आप क्या बोल सकते हो फाइव रूट टू, अगर रेशनलाइज करोगे तो ये फाइव रूट टू बनेगा ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी जो है वो थर्टीन सेंटीमीटर की रेडियस वाले एक सर्कल का कॉर्ड है, सेंटर जो सेंटर ओ से ए बी से होकर ए बी को बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करते हुए एक लंब खींचा जाता है, ओ सी की लेंथ फाइव सेंटीमीटर है तो ए बी की लेंथ कितनी है। चलिए तो पहले डायग्राम बना लेते हैं। मान लो ये एक सर्कल हो गया, अब इसमें कह रहा है कि ए बी तेरह सेंटीमीटर वृत्त की एक तेरह सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले एक वृत्त की जीवा है। मान लो ये मैंने ए बी ड्रॉ कर दिया जो कि जीवा हो गया यानी कि कॉर्ड। सेंटर इसमें कह रहा है कि ओ है, सॉरी सेंटर सेंटर की जगह पे नहीं बन पाया, ये सी आ, सेंटर ओ है ना, ये ओ हो गया। अब कह रहा है कि ओ से ए बी से होकर ए बी को बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करते हुए एक लंब खींचा गया, ए बी को सी पर काटने वाला एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया ऐसे। रेडियस कितना है थर्टीन है। अब ओसी का लेंथ आपको फाइव दे रखा है, ये फाइव और ए भी बताना है। अब ये अगर परपेंडिकुलर है तो पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट लग जाएगा, ये पाँच है तेरह है तो ये बारह होगा, और ये बारह है तो ये भी बारह होगा, और बारह दूना ये पूरा कितना बनेगा चौबीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो है इसमें बोला गया है कि ट्रायंगल पी क्यू आर के अर्ध परिमाप यानी सेमी पेरीमीटर और भुजाओं के बीच का अंतर जो है वो अट्ठारह सत्रह और पंद्रह दिया गया, सॉरी 25 दिया गया है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है। चलिए देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि यहाँ पर जो दे रखा है अर्ध परिमाप, जिसको सेमी पेरीमीटर आप बोलते हैं, एस और माइनस ए पहला साइड ये दे रखा है 18, एस माइनस दूसरा साइड ये 17 और एस माइनस तीसरा साइड ये दे रखा है 25। अगर तीनों को हम प्लस कर दें तो ये आ जाएगा थ्री एस और माइनस का A plus B plus C, यही आएगा। राइट साइड में क्या आ जाएगा 16, सबको ऐड करोगे। अगर मैं 2 से सबको डिवाइड करूं तो ये थ्री एस बाई टू और माइनस का A plus B plus C by two मैं अलग अलग लिख रहा हूँ, और ये कितना आएगा 30। अब ये A plus B plus C by two जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, एस के बराबर हो जाएगा। ये बात तो आप भी समझ रहे हो, ठीक है। या आप यहाँ से एक और बात लिख सकते हो, इतना जाने की जरूरत नहीं है और इतना दिमाग चलाने की जरूरत नहीं। ये थ्री एस ऐसे ही रहने दो, और ये जो है ये एस का डबल है, यानी कि ये टू एस के बराबर है, आप भी समझते हो, क्योंकि A plus B plus C by two जो होता है ये एस होता है। तो इस टू को अगर इधर लाओगे तो ये टू एस बन जाएगा, और इधर हो गया साठ, तो यहाँ से एस की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास साठ। एस की वैल्यू साठ आ गई, तो एरिया क्या होता है हिरोन के फॉर्मूला से S into S minus A, S minus B, S minus C. तो एस के जगह पर साठ लिखोगे, एस माइनस ए यानी कि अट्ठारह दे रखा है, एस माइनस बी सत्रह और एस माइनस सी हो गया पच्चीस, ठीक है। अब देखो अगर मैं चाहूँ साठ कितना है, पंद्रह चौके साठ, यानी चार का वर्गमूल दो हो जाएगा और अंदर कितना बचा रह जाएगा आपका पंद्रह, ठीक है। अट्ठारह नौ दूना अट्ठारह, नौ का वर्गमूल तीन और एक दो अंदर चला जाएगा, सत्रह तो निकलेगा ही नहीं, यहाँ पे रहने दो, और पच्चीस का एक पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया पाँच तिया पंद्रह दूना तीस बाहर आएगा, तो ऑप्शन सी ही सही है क्योंकि इसी में तीस बाहर है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, पैंतीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले शंकु के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के बीच में अंतर कितना होगा। शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर एल और प्लस पाई आर स्क्वायर, यही होता है, ठीक है। और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल उसका यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तो पाई आर एल ही होता है ना, C S A curved surface area ये पाई आर एल होता है। तो इसमें डिफरेंस कितना आएगा यार, ये तो कैंसिल आउट ही हो जाएगा, यानी कि यही बचा पाई आर स्क्वायर. आपको पता है इसकी वैल्यू एक सौ चौवन होती है कब, जब आर सात होता है, लेकिन आर यहाँ पाँच गुना है तो एरिया उसका पच्चीस गुना बनेगा, ये बनेगा। लेकिन अभी भी कहीं पर गलत कर दिया, नहीं गलत नहीं किया है, लग रहा है सही ही है। तो देखो मल्टीप्लाई कर लो, पच्चीस चौके सौ के जीरो हासिल एक दस और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और दस एक सौ पैंतीस, तो लास्ट में पचास आएगा, अभी भी थर्टीन है, तो पच्चीस से कम पच्चीस और तेरह कितना हो जाएगा भैया अड़तीस, तो अड़तीस और पचास यानी ऑप्शन ए। चलिए अगला सवाल देखिए, अगला सवाल कह रहा है कि एक शंकु के आधार का जो क्षेत्रफल है वो एक सौ चौवन है सेंटीमीटर स्क्वायर है। इसका जो वक्र सतह का क्षेत्रफल है यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया का जो एरिया दे रखा है, कर्व्ड सरफेस एरिया वो दे रखा है 550 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका आयतन बताना है। ये एक्स्ट्रा, अच्छा ये सवाल यार ये एक्स्ट्रा आ गया, इसको मत काउंट करना, ठीक है, ये नहीं होगा, ये पहले हमने कर लिया है क्वेश्चन। इंग्लिश के हिसाब से इतना ही है, वॉल्यूम बताना है आपको। वॉल्यूम बता सकते हो। देखो ये शंकु है, शंकु का वॉल्यूम वन बाई थ्री और पाई आर स्क्वायर एच होता है, यही होता है। अब देखो इसके आधार का क्षेत्रफल एक सौ चौवन दे रखा है, यानी कि वन बाई थ्री आधार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, ये एक सौ चौवन हो गया, ठीक है। हाइट चाहिए, हाइट कैसे निकालोगे? वक्र सतह का क्षेत्रफल 550 है, शंकु का वक्र सतह का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल, ये दिया है 550, ठीक है। पाई हो गया बाईस बटा सात, ये 550 है, और आर आपको पता नहीं है, ठीक है, हालांकि ये एक सौ चौवन है तो आर सात ही होगा, ये आपको याद रहना चाहिए, और एल नहीं पता है। ये हो गया 550, सात से सात कट जाएगा और ये 22 से कट जाएगा ना, ये 110 और इंटू फाइव है, तो 22 पच्चीस एक सौ दस यानी कि ये 25 आ गया, ठीक है। तो एल का मान अगर 25 है दोस्तों और आर का मान 7 है तो एच कितना होगा, सात चौबीस पच्चीस, ये 25 है ना, तो ये 24 आएगा। एच का मान 24 होगा तो यहाँ पे 24 रख दो, तो ये तीन अट्ठे चौबीस, आठ चौके बत्तीस और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और तेरह एक सौ तीन आया ना, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और तीन एक सौ तेईस, यानी कि ऑप्शन ए आ रहा है। अगला सवाल है, अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ बासठ है, व्यास कितना होगा? अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और ये दिया है आपको कितना, चार सौ बासठ, दो तीन से अगर काट दो तो ये हो गया पंद्रह तिया पैंतालीस और चार तिया बारह, पाई आर स्क्वायर की वैल्यू अगर ये है तो आर कितना होगा, सात। अभी मैंने बोला था याद रखना चाहिए आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। यदि one plus sine square theta और minus three sine cos theta equal to zero है तो कॉट थीटा बतानी। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में हम क्या कर सकते हैं, कॉट चाहिए तो सबको कॉट बना देते हैं, ठीक है। सबको हम साइन स्क्वायर से डिवाइड करते हैं। देखो जैसे इसको साइन स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो ये बनेगा कॉसेक स्क्वायर, ठीक है, और इसको अगर साइन स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो वन बन जाएगा, और इसको अगर आप साइन स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो स्क्वायर से साइन कट जाएगा, तो थ्री और कॉस बाई साइन क्या बनेगा आपके पास, cot equal to zero. Cot को अगर मैं एक्स लिखने लगूं, इसको पहले देखो आप, ये कितना होता है one plus cot square theta होता है, और प्लस का ये वन और माइनस का थ्री और cot theta equal to zero. अगर आप इसको सजा के लिख लें तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा और माइनस थ्री कॉट थीटा और प्लस का टू इक्वल टू जीरो। अब अगर मैं कॉट को एक्स लिखने लगूं तो ये होगा एक्स स्क्वायर माइनस का three x plus two equal to zero और आपको एक्स निकालना रह जाएगा। इसको आप ऐसे लिख सकते हो एक्स स्क्वायर और माइनस का टू एक्स माइनस एक्स और plus two equal to zero, ठीक है। अब यहाँ से अगर एक्स कॉमन ले लो तो एक्स माइनस टू और माइनस वन कॉमन ले लो तो x minus two equal to zero. तो एक्स की वैल्यू वन या टू आ रही है, टू मैच हो रहा है तो ऑप्शन बी, ठीक है। वन अगर होता तो लगाते। अगला सवाल देखिए कह रहा है कि cos to the power four alpha minus sine to the power four alpha, ये फाइव बाई सिक्स है, तो two cos square alpha minus one पूछ रहा है। देखो सबसे पहले अगर आपको एक फॉर्मूला याद हो कि two cos square alpha minus one जो है ये कॉस टू अल्फा का फॉर्मूला होता है, या फिर यही चीज कॉस स्क्वायर अल्फा और माइनस साइन स्क्वायर अल्फा के बराबर होता है। अगर आपको याद नहीं है तो आप इस वन के जगह पर लिख भी सकते हो साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, और फिर आपका ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये इतना बनता है। अब ये जो चीज़ लिखा है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि ये स्क्वायर का स्क्वायर है, इसको भी स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हो। अब अगर ये a square minus b square का फॉर्म हो गया तो एक बार प्लस में एक बार माइनस में लिखोगे, प्लस में लिखोगे तो ये कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस अल्फा को मैं थीटा लिख रहा हूँ, साइन स्क्वायर थीटा आएगा और इंटू का फिर से यही चीज़ माइनस में आएगा, cos square theta minus sine square theta, और ये पाँच बटा छः है। अब ये वैल्यू तो वन होता है, इसको हटा दो आप, और ये निकालना ही है, देखो यही निकालना है ना, तो ये पाँच बटा छः ही रह जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देख लीजिए। टेन फोर्टी फाइव और से कितना की वैल्यू एक्स है, ये रहने देता हूँ, ये आप कर लेना, बस वैल्यू पुट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पर आता हूँ। ये क्या है भाई, फिनटेक क्षेत्र में सफल स्टार्टअप की संख्या और असफल स्टार्टअप की संख्या का अनुपात कितना है। देखो फिनटेक क्षेत्र में, चलिए देखिए अब सबसे पहले क्या कह रहा था, नंबर ऑफ सक्सेसफुल स्टार्टअप्स। देखो एक तो ये दे रखा है जो कि नंबर ऑफ स्टार्टअप्स है, और यहाँ पर दे रखा है सक्सेसफुल का। तो हमसे कह रहा है कि सफल वाला बताओ, यानी सक्सेसफुल वाला, सक्सेसफुल वाला फिनटेक में, फिनटेक ये है सक्सेसफुल वाले में ये कितना है 104, और रेशियो बताना है आपका अनसक्सेसफुल से। तो देखो टोटल फिनटेक में है 256, इसमें से जो सक्सेसफुल हैं वो कितने हैं 104, तो अनसक्सेसफुल कितने बचे, तो आप इसको माइनस कर लोगे तो ये 6 में से 4 गया 2 और 5, एक सौ बावन अनसक्सेसफुल है, तो यहाँ अनसक्सेसफुल एक सौ बावन हो गया। 8 से अगर काट दें तो तेरह अट्ठे एक सौ चार और ये हो जाएगा उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन, तो 13 और 19 यानी कि ऑप्शन डी। अगला सवाल है अपने पास, बिजली और ईंधन पर अनिल के व्यय के लिए संगत केंद्रीय कोण यानी कि सेंट्रल एंगल क्या होगा। ठीक है, अच्छा देखो पावर एंड फ्यूल, बिजली और ईंधन, ये है पंद्रह परसेंट के लिए आपको इसको सेंट्रल एंगल इसका बताना है। टोटल परसेंटेज सौ है तो सौ परसेंटेज की वैल्यू कितनी हो गई तीन सौ साठ डिग्री, क्योंकि पूरा सेंट्रल एंगल तीन सौ साठ का होता है। ठीक है, तो पाँच परसेंट का कितना हो जाएगा, अगर बीस से काटो तो ये बारह आएगा, बारह नहीं आएगा, पाँच परसेंट की वैल्यू अट्ठारह आएगा। तो पंद्रह परसेंट आपको बताना है, ये पाँच का तीन गुना है तो अट्ठारह का तीन गुना अट्ठारह तीन चौवन, यानी कि ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास ये है, मनोरंजन, यात्रा और विविध पर संयुक्त मासिक व्यय और भोजन, शिक्षा, बिजली और चिकित्सा पर औसत व्यय का अनुपात बता। देखिए इसी क्वेश्चन में एक मंथली एक्सपेंडिचर भी आपको दे रखा है, ठीक है, वो पचास हजार का है, यानी कि मासिक व्यय, और ये व्यय का ही चार्ट है। लेकिन देखो जब रेशियो पूछ रहा है तो आपको इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही निकाल लो। जैसे पहले कह रहा है कि मनोरंजन, देखो यहाँ पर, ठीक है, combined monthly expenditure on entertainment, travel and miscellaneous. Entertainment यानी दस, ट्रेवल यानी दस और मिसलिनियस यानी कि ग्यारह। तो पहले वाले में टोटल कितना हो गया, दस और दस बीस और ग्यारह इकतीस। और रेशियो दूसरे टाइप में क्या कह रहा है, दूसरे टाइप में कह रहा है कि average expenditure on food, education, electricity and medicine. ये एवरेज में निकालना है, food, education, electricity and medicine. Food कितना है तीस परसेंट, देखो मैं रेड से दिखा देता हूँ, फूड है थर्टी और प्लस फूड के बाद क्या चाहिए था आपको, एजुकेशन, एजुकेशन है अपने पास फिफ्टीन और प्लस मेडिसिन चाहिए और इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो ये पंद्रह और नौ है और इनका एवरेज चाहिए तो चार, ये चार इधर ला दो तो इकतीस चौके एक सौ चौबीस और रेशियो ये ऐड करोगे सिक्सटी नाइन, तो ऑप्शन सी सही है यहाँ पर। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपके पास ये है, कह रहा है विभिन्न वर्षों में एक कंपनी द्वारा निर्मित इकाइयों की संख्या एम और विक्रय की गई इकाइयों की संख्या यानी कि एस, ये सैकड़ों में दिखाया गया है आपको यहाँ पर, एम इतने सैकड़ा और एस इतने सैकड़ा, ठीक है। अब ये कह रहा है what is the average number of units sold by company per year, ठीक है। चलिए देखिए सबसे पहले इसमें क्या कह रहा है, कंपनी द्वारा विक्रय की गई इकाइयों की औसत संख्या, विक्रय ये वाला है, एस वाला है जो सेल किया गया है वो, ठीक है। तो इसका एवरेज ले लो, तो सबका सम और बटा नंबर वो लिखोगे, यही होता है ना। तो ये हो गया सात पाँच बारह और चार सोलह और एक सत्रह, ठीक है, और ये चार और दो छः और एक सात, इतना बन रहा है। लेकिन ये सैकड़ा में है तो सौ से मल्टीप्लाई करके ही मैं लिख देता हूँ सात सौ सत्तर, और पाँच से डिवाइड कर दो क्योंकि ये पाँच नंबर हैं तो एवरेज निकल आएगा। तो ये हो जाएगा पंद्रह पचे पिछहत्तर और चार पचे बीस, यानी कि एक सौ चौवन, option C. Question number forty six, कह रहा है कि मार्च महीने में उपयुक्त ई मात्रा, ई की मात्रा मई के महीने में उपयुक्त सभी खाद्य पदार्थों की कुल मात्रा का कितने प्रतिशत है। देखो मार्च महीने में ई की मात्रा, मार्च में ई की मात्रा कितनी है 308, और कह रहा है कि सभी खाद्य पदार्थों की मात्रा, ठीक है, मई के महीने में सभी खाद्य पदार्थों की मात्रा, तो मई में सबको प्लस कर लो आप, इसका ये कितना परसेंट है, सबको प्लस करोगे तो आएगा देखो सात और नौ सोलह और आठ चौबीस, चौबीस और दस हो गया चौंतीस, हासिल दो और दो चार और तीन सात, सात और चार ग्यारह और तीन हो गया चौदह, ठीक है। तो ये चौदह सौ चालीस का तीन सौ आठ जो है ये चौदह सौ चालीस का कितना परसेंट है ये बताना है बस। अब ये अगर मान लो एक जीरो से एक जीरो कट गया तो फिर ये कटेगा कहीं, ये गलत तो हमने नहीं जोड़ लिया, नौ सात सोलह और आठ चौबीस और दस चौंतीस तीन और दो पाँच तीन आठ चार बारह और तीन अच्छा पंद्रह, ये पाँच आ रहा है फाइव, तो यहाँ पे इसे फाइव बना लो, फिर एक सौ चौवन दूना तो ये दो और जीरो बीस परसेंट बनेगा, इसका मतलब बीस परसेंट ऑप्शन ए। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है बिक्री की गई कारों की कुल संख्या में से ई प्रकार की कारों, अच्छा कर है, यहाँ कर है, यहाँ कार है, कार ही है ओवरऑल, ठीक है, तो ये भी कार होगा। कारों की बिक्री का प्रतिशत किस वर्ष न्यूनतम था, ठीक है, ई प्रकार की कारों में सबसे जो परसेंटेज है वो किस साल सबसे कम रहा है ये बताना है। अब देखिए यहाँ पर दो उपाय है, एक तो परसेंटेज निकाला जाए और फिर देखा जाए ई का किस में कम हो रहा है किस साल में, या फिर फ्रैक्शन में ही हम कंपेयर कर लें। लेकिन हर एक हाल में आपको टोटल नंबर तो निकालना पड़ेगा। जैसे देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं, 2011 है ऑप्शन में तो 2011 वाला टोटल ऐड कर लो, कितना बनेगा। देखो ये हो गया आपके पास चार और चार आठ और दो दस और दो बारह और नौ इक्कीस, ठीक है, दो बच गया तो दो और एक तीन और एक चार और एक पाँच और एक छः और एक सात, सेवेंटी वन आ गया, ठीक है। फिर आपको चाहिए 2007 वाला, ये टोटल ऐड कर लो, बारह और आठ बीस और दस तीस और पंद्रह हो गया पैंतालीस और नौ चौवन। फिर 2010 वाला, दस वाला ये है, इसको ऐड कर लो तो ये देखो बारह और अट्ठारह हो गया अपने पास तीस और ये चौबीस हो गया, तीस और चौबीस चौवन और तेरह कितना हो गया सड़सठ। और चाहिए आपको 2008, 2008 वाला ये है, इसको ऐड कर लो तो ये हो गया देखो बारह दूना चौबीस और बारह तिया छत्तीस और एक सैंतीस और पचास, ये हो गया फिफ्टी सेवन। अब सबसे कम बताना है आपको कौन है, तो इसमें ई कितना है नाइन है, आउट ऑफ कितना फिफ्टी फोर। दूसरे में देखो ये है 2007 वाला, ठीक है, दूसरा आपका है फिफ्टी सेवन, इसमें से ई कितना है बारह, ये है आपके पास 2008 वाला। तीसरा है सड़सठ 2010 वाला, इसमें है बारह कितने में से, सड़सठ में से, और लास्ट जो है दो हज़ार ग्यारह का, इसमें है सेवेंटी वन चौदह में से, ठीक है, चौदह है सेवेंटी वन में से। इसमें कंपेयर करना है तो आप चाहो तो पहले इनको कंपेयर कर लो, क्योंकि इसमें जो न्यूमरेटर है वो सेम है। अगर डिनोमिनेटर अलग अलग है, न्यूमरेटर सेम है, तो ये वैल्यू हो गई छोटी और ये वैल्यू हो गई बड़ी, ठीक है, क्योंकि जिसका डिनोमिनेटर होता है बड़ा वो वैल्यू होता है छोटा, तो ये तो गया, ठीक है। अब इसमें से किसी को भी आप चेक कर लो, जैसे ये मान लो काट लो, ये नौ छक्के चौवन, तो एक बटा छः लिख लो। अब इनको अगर चेक करना है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये सिक्सटी सेवन आएगा और ये बारह छक्के बहत्तर आएगा, तो ये तो बड़ा हो गया, चला गया, यही छोटा है। अब ये एक बटा छः है और ये है चौदह बटा इकहत्तर, बड़ा कौन है भाई, ये इकहत्तर और ये चौदह छक्के चौरासी, यानी ये छोटा रह गया वन बाई सिक्स और वन बाई सिक्स सात वाला है, तो दो हज़ार सात वाला यानी कि ऑप्शन बी जो है उसमें सबसे कम परसेंटेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, forty nine, question number forty nine। इसके बाद एक क्वेश्चन रह गया है। छह अलग अलग वर्षों के दौरान पांच अलग अलग कंपनियों को आपको हजार में भागीदारी दिखाया गया है। पिछले छह वर्षों में द्विगी में दिए है, ट्विगी हालांकि ये लिखा गया है, in the last six year आपको कह रहा है find the average number of delivery. अच्छा ठीक है, कितने डिलीवरी हुए हैं उसका एवरेज बताना है लास्ट छः साल में ट्विगी में, ये लास्ट छः साल, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि इनका एवरेज बताना है बस। चलिए अगला सवाल देखिए, इसमें आपको पिछले छः साल का एवरेज बताना था किसमें, ट्विगी में। सबको ऐड कर लें, फिर पॉइंट को छोड़ के ही ऐड कर लो, मान लो आप चाहो तो ऐसे भी या ले लो, दो और पाँच सात, सात और चार ग्यारह और आठ उन्नीस और दो इक्कीस और छः, इक्कीस और छः सत्ताईस, हासिल दो हो गया, तो दो और दो चार और दो छः और दो आठ, आठ और छः चौदह, इतना आ गया। और चूंकि ये देखो अभी पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, लेकिन ये हज़ार में है तो हज़ार से मल्टीप्लाई करोगे तो इस पॉइंट को तो गोली मार लो और दो जीरो और आएगा, और छः से डिवाइड कर लो एवरेज हो जाएगा। छः से डिवाइड करोगे छः दूना बारह, दो सात, तो छः चौके चौबीस, फिर तीन जीरो छः पच्चीस तीस और जीरो, तो चौबीस पचास आएगा ऑप्शन बी। लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं आज के। लास्ट क्वेश्चन है, ये भी आपको दिया गया है, ऐसे ही डायरेक्ट यहाँ पर आते हैं। वर्ष 2015 से 2018 तक कितने छात्र गणित, भौतिक, रसायन विज्ञान, अच्छा गणित, भौतिक, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान में उत्तीर्ण हुए हैं, ये बताना है। 15 से लेकर 18 तक ये, ठीक है। How many students passed with mathematics, physics, chemistry, zoology and botany.
मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी और बॉटनी सब बता देना है आपको 15 से लेकर के और 18 तक का। अब देखो यहाँ पर एक काम कर सकते हैं, ऑप्शन में जो लास्ट डिजिट है वो अलग अलग है तो हम लास्ट डिजिट कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं, या फिर आप देखोगे डीएस भी अलग अलग है तो आप डिजिटल सम ही ले लो, डिजिटल सम ज़्यादा बेटर होगा, सबको जोड़ना है तो। यहाँ पर डीएस कितना है एक, यहाँ पे चार है और यहाँ पे पाँच और एक छः है, नौ को तो लेंगे ही नहीं, ठीक है। इसमें देखो आठ और एक नौ को लेंगे ही नहीं, पाँच और तीन आठ है डीएस यहाँ पर, और ये छः चार दस एक ग्यारह डीएस दो है, इसमें डीएस आठ है। यहाँ पर आठ और एक नौ लेंगे नहीं, आठ तीन एक ग्यारह का डीएस दो हो गया। यहाँ पर पाँच चार नौ लेंगे नहीं, सात दो नौ लेंगे नहीं, ये हो गया। देखो पाँच तीन आठ और एक नौ लेंगे नहीं तो एक बच गया। अब ये कितना हो गया, आठ और एक नौ लेंगे नहीं तो ये दो और दो चार, जिसमें डीएस चार आएगा वो आंसर होगा। ये देखो एक और एक दो और दो चार यहाँ पे आ रहा है, ये आंसर हो सकता है। नौ हटा दो सात होगा नहीं, इसका डीएस एक है नहीं होगा, इसका डीएस नौ या जीरो है नहीं होगा, तो ऑप्शन ए सही है। या फिर आपको सबको जोड़ना पड़ता है या यूनिट डिजिट पर भी आ सकते थे। तो ये लास्ट क्वेश्चन था, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। Thank you for watching the video.